हेलो दोस्तो नमस्कार कोई में वन साइड बाते यहापर कर रहा हो तो डेफिनेटल आप उन चीजों को यहापर इग्नोर कर सकते हो और खुद का डिसिजिएन यहापर ले सकते हो उसी के साथ आज के दिन आप देख सकते दो वीडियो अपलोड हो चुके दोने वीडियो के लिंक नीचे के लिए नॉर्मल हुआ करती थी बट यहापर कुछ टाइम तक अगर हम लोग बात करें लग बग पिछले 6 मेने तक यह जो टेजी है वो बहुत बड़ी अभी नजर सामने आ रहें क्योंकि बिलकुल भी कोई मोमेंट नहीं था आप लोग क्लियर कट देख सकते 6 मेने का चा पक चुक है जिसके कारण इस स्टॉक में हम लोग को पैसा आते वे देखने को नहीं मिल रहा था सब्सक्राइब यहां पर बहुत ज्यादा चर्चा है बाजार में चल रही है और वही रीजन अगर हम लोग पकड़े तो रिलाइंस इंडस्ट्री में हम लोग का आज के दिन यहां पर फिलाल तेजी देखने को मिल रही है दोस्तों मैं वापस कहना चाओंगा मार्केट में बहुत सारे खबर रहते बहुत सारे मतलब बहुत सारे सो कभी भी इससे रिलेटर और भी अलग-अलग न्यूस सामने आ सकते है आप सब लोग को बता है बहुत सारे खबर ले इतने भी कामकाज यहां पर खतम हो जाएंगे साओधी एरमको की जो डील इनकी यहां पर अटकी पड़ी हुए उसका एलान भी हो जाएगा कि वो यहां पर सक्सेस्पुली यहां पर कम्प्लिट होने जा रही है वापस कहना चाहूंगा रिलाइंच इंडस्ट्री से और से ऐसा कोई भी ओफिशल अनौश्मेंट नहीं है क्योंकि वो तो फिलाल O2C बिजनेस को ही यहां पर अलग करने से रिलेटेड यहां पर कामकाज कर रहे है अफिशल कोई भी अनौश्मेंट नहीं होती है वो सारी चीज़े सोर्सेस के दौरा सामने आती रहती है तो यही सबस सकते हो जैसे यह डी मर्च की बात यहां पर आ जाएगी साधी अर्म को से रिलेटेड भी जो बाते हैं वो रीजिम हो जाएगी मतलब जो अंसर्टेनिटी लगे हुई है कितना टाइम हो गया यहां पर रैट कि एजेम में अनॉंस किया था कि एफ आम नौट रूम फॉर्टी स चीज देखने के मिल रहे है कि अर्म को कि साथ उनका वापस टॉक यहां पर चल रहा है ऐसा कोई बात नहीं रहेगा वापस करके अल्रेडी दे बुलते ना उनका यहां पर नीचे जाते वे देखने को मिला था और अगर वो डिल उस प्राइस के यहां पर अगर वो एक्जिकिट हो जाती तो साथी एरम को का बहुत बड़ा घाटा था और इसलिए उन्हें ने बीच में रिक्वेस्ट भी किती रिलांच इंडस्टी को कि वो आपस वो रि प्रोग्रेस ही नहीं तो अभी हम लोग कह सकते यह मेरी खुद की बाते नहीं बड़े एक्सपर्ट रहते वह अपनी बाते सामने रखते तो उन्हें नहीं बता है कि क्रूड ओइल में भी अभी फिलाल हम लोग ब्रेंड की बात करें तो क्रूड ओइल यहां पर अच्छी कि आसपास देखने को मिल रहा है तो वैल्यूशन की भी जो पहले प्रॉब्लेम हुआ करती थी जो साओधी अर्म को बोल रही थी ना कि हमारे ऑफिशेल्स डियू डिलिजन्स कर रहे हैं वह भी अभी अम लोग को फिलाल खतम होगे देखने को मिल सकता है तो ओवर यहां प तो इसलिए बाज़ार इसको अल्रेडी पकड़ के चल रहा है बड़ जैसे मैंने का कि फॉर एक्जामपल दोनों साइड से हम लोगों ने देखना चाहिए तो सारी अंसर्टिनिटी वाली बाते हैं बड़ अगर यहां पर आगे चीज़े ऐसी नहीं होती है तो एस पर अग या फिर और भी इनको डिले टाइम लग जाता है तो दिमे दिमे करके वो शेर भी नीचे आ सकता है तो फिलाल की जो जम्प हम लोगों को यहां पर देखने के मिल रहे है उसके पीछे का सबसे बड़ा मेजर रीजन यही है कि जो अनसर्टिनिटी लगी है हर एक बिजनेस मे क्या होगा की नहीं होगा मैं कैसे बता हूँ होना तो चाहिए अगर नहीं होगा तो शेर नीचे आ जाएगा तो यही चीज फिलाल तो हम लोगों को यह आपे एक पॉजिटीव वे में देखने को यह आपे मिल रही है एंड अगर हम लोग थर्ड रीजन देखे सबसे पहले रिजन जैसे मैंने बता है O2C बीजनेस मतलब साओधी अर्यम को की डिल से रिलेटेड सेकेंड रिजन भी ऑईल से रिलेटेड ही था क्रोड ऑईल की रिकवरी बहुत शांदार है तो इससे रिलेटेड साओधी अर्यम को की डिल समझ में आ रहा निशान मतलब आगे जाके रिजन पर रिजन की रिजन पर बता है कि रिलेटेड से रिजन इंडस्ट्री यहां पर इस रैली में पार्टीसिपट हुआ ही नहीं है जो कि 100% सज बात है जो कि आप लोग उने देखा हो गगा जब मार्केट सम्वेर अरूड 12,000 भी था रफली पकड़ लेना वर्स टु वर्ड्स केच्च मत कर ले न 12,000 था तभी भी रिलांस 2000 के रेंज में था आज मार्केट 15,000 है फिर भी रिलांस उसी रेंज में तो रिलांस में अभी तक उस लेवल का पैसा नहीं आया जो कि आना चाहिए था क्यों नहीं आया जैसे मैंने वर्ड्स उसके को आप गाता है अनसरटीनिटी में तो अभी भी उनसरटाइनिटी एग्जिर्स करती है रिटेल के बिजनेस से रिले तो के चलते है आगर आप बहुंब गखने को मिला है and complete jump अगर आप लोग को देखने हैं तो definitely वो जब Amazon से related उनका जो triangular बना है future retail के साथ वो जब खतम हो जाएगा तब हम लोग को सारी चीज़े normal होती है देखने को मिल जाएंगी so यही सबसे major reason है जो कि हम लोग कह सकते 3 major reasons है जिसके चलते हैं आज हम लोग को अच्छी खासी jump यहाँ पर देखने को मिली है वापस कहना चाहूंगा Reliance Industry ने खुद officially अभी तक कोई भी ऐसी announcement यहाँ पर नहीं किये obviously जिस दिन वो करेंगे वो एक breaking news रहेगी फिलाल अभी भी हम लोग इसको question mark लेके ही चलेंगे बट उनके action से बोलते हैं ना action से हम लोगों को यह चीजे पता चल रही है कि शायद से अभी इनके deal यहाँ पर fulfill हो जाएंगी और इससे related जल्द से जल्द announcement भी पूरे market के सामने आ जाएगा इसी को पकड़ के फिलाल Reliance हम लोगो jump करते वे देखने को मिल रहा है आज के दिन की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं जूम करके दिखाना चाहूँगा लगबग 35-36% के deliveries देखने को मिल रही है तो दोस्तो विडियो को close करने से पहले वापस कहना चाहूँगा लिख के बोलना चाहूँगा यह सारी चीज़े reports के जरी हम लोगो सामने आ जाती है यह तीन reasons के अगर हम लोग बात करें अभी तक कोई भी official announcement ना तो Saudi RM को से है ना तो Reliance इंडस्ट्री से भी है यह भी point आप लोग ने note करके आपे चलना चाहिए अगें केना चाहूँगा Reliance के लिए 2021 थोड़ा सा tough हो सकता है specifically retail से related जो बाते है Amazon आप सब लोग को बता है उनकी deal पे वापस halt लग चुका है किस से related वो भी Supreme Court के order के वज़े से जो retail का issue है वो लंबी आवदी तक चलने वाला है जियो की बात करें जियो तो अच्छा performance दे रहा है बट देखा जातो एरिटेल का फिलाल का performance अच्छा है और फार्मर प्रोटेस के कारण भी जो ने अच्छे खासे subscriber यहापे लूस किये हैं तो वो भी एक उनके लिए drawback ज़रूर है और O2C business फिलाल अभी हम लोग बात करें तो हम लोग आगे की future को जो अभी तक सच नहीं हुआ है बट उसी को पकड़ के हम लोग मांद रहे हैं कि यस ये सारी चीज़े सच होगी और इसी के चलते stock हम लोग को भागते वे देखने को मिल रहा है आयो बशा करता दोस्तों जैसे मैं आप लोग को बता है ये reasons रहते हैं ना दोस्तों ये reports के जरीए सामने आते officially कुछ भी नहीं रहता है तो जैसे मैंने का कि और भी कोई-कोई reasons रह सकते हैं लेट नइट भी कई सामने आ सकता है तो अगर कोई reason और एक extra सामने आ गया तो definitely उससे related भी मैं आप लोग को update कर दूँगा बट फिलाल reports के जरीए ये तीन major reason हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहे है O2C का separation, oil की recovery, crude oil के prices में add यहाँ पर जो पैसा अभी तक relance में नहीं आया है रैली में उसने participant नहीं किया तो यहाँ पर एक major पैसा यहाँ पर आ सकता है यह तीन major reason फिलाल तो बता है जा रहे है आए बशा करतो, आपको यह वीडियो पसंद आए होगा यह update पसंद आए होगा तो ज़रूई स्वीडियो को like and share कर देना So that's it, thank you very much So we will be meeting earning studio, तब तक के लिए, bye bye